हेलो नमस्कार, आप सभी का स्वागत है ऑन द अनस्टॉपेबल्स। मेरा नाम प्रतीक है और आपके साथ फिर से जुड़ रहा हूँ हमारी एक इंटरेस्टिंग सीरीज को लेके, जहाँ हम लोग डिस्कस कर रहे हैं from pilgrimage to nirvana part two. Part two इसके लिए क्योंकि इसके पहले कुछ दिन पहले हमने इसका पार्ट वन डिस्कस किया था, जहाँ हम लोग बुद्धा के रिलेटेड इंपॉर्टेंट प्लेसेस के बारे में डिस्कस करेंगे। UPSC के पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, क्योंकि यहाँ से सैकड़ों बार सवाल पूछे गए और हमें एक आइडिया रहना चाहिए कि इस एरियाज को जब हम लोग टैकल करें तो कैसे करें। इसी के कंटिन्यूएशन में हमने पिछले सेशन के अंदर, अगर आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखोगे तो आपको इसकी लिंक मिलेगी, जहाँ मैंने सीधे-सीधे प्रकार के एरियाज या लोकेशंस कराई थी which were mainly related to Buddha. Buddha के रिलेटेड कौन सी कौन सी जगह जुड़ी हुई है, जहाँ बुद्धा के बर्थ के साथ बुद्ध कहाँ कहाँ विहार के लिए रुके थे, कहाँ कहाँ डायरेक्टली एसोसिएटेड है, वो हमने देखी थी। आज का हमारा जो सेशन होगा वहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर साइट्स, सामान्य रूप से पोस्ट बुद्धा। पोस्ट बुद्धा का मतलब क्या है कि बुद्ध के मृत्यु के बाद इंपॉर्टेंट साइट्स ऐसी निकल के आई जो buddhism में, बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर को लेके, राजतंत्रों को यानी कि राजाओं को लेके और, और भी सैकड़ों मुद्दों के कारण चर्चा में रही है। तो हम एक एक करके उनकी साइट्स, उनके रिलेटेड एक दो कीवर्ड्स के बारे में डिस्कस करेंगे। डेप्थ में तो ज्यादा नहीं देख पाएँगे क्योंकि हमारा इंटेंशन ये है कि हम आपको मैपिंग करवाएँ। मैपिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से जो प्लेसेस इंपॉर्टेंट होती है, ये प्लेसेस को हम लोग डिटेल में करें। ये प्लेसेस के थ्रू हम हमारी अंडरस्टैंडिंग भी बढ़ा पाते हैं और आपके लिए जो है वो इंपॉर्टेंट एरियाज है उसको भी आइडेंटिफाई करवा पाते हैं। तो without wasting much of your time, let us start the sessions. Before starting of the sessions, if you are planning to take the Unacademy subscription, this is a golden opportunity as of now. अभी 50% डिस्काउंट अवेलेबल है अगर आप ये कोड यूज करोगे PN Live. Yes my friends, 50% discount is available if you use the code PN Live. You have got 6 month extension. 9th November को ये ऑफर खत्म हो रही है। This is exclusively for you guys. ये एक प्रकार की हमारी ऑफर है आपको प्री Diwali के हिसाब से। इंडिया के टॉप मोस्ट एजुकेटर्स, अनलिमिटेड क्लासेस का आपको एक्सेस मिलेगा, 24,000 से ज़्यादा प्रैक्टिस क्वेश्चंस, प्रीलिम्स मेंस की टेस्ट सीरीज, सब कुछ इसके अंदर से बेसिक से लेकर एडवांस लेवल तक कराया जाएगा। ये बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स है, इसको ज़रूर से यूज़ करिएगा। सब्सक्रिप्शन लेते समय पी एन लाइव को कोड ज़रूर से यूज़ करना, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। ये 10 नवंबर की जो सीरीज है, मैंने बताया फाउंडेशन बैच है 2025 के लिए, इसमें ज़रूर से आप एनरोल कराइए और अपना जो मैक्सिमम लाभ है वो निकाल सकते हैं। बाकी कोई भी क्वेरी है तो you can call on this number eight five eight five eight five eight five eight five. Our team will get back to you and help you in overall the subscription. आप सब्सक्रिप्शन लेते समय ये कोड का जरूर से यूज करना P N live for maximum discount as well. खैर वापस चले जाते हैं और हम डिस्कस करते हैं कि places related to Buddha and the Buddhist architecture. अब देखिए कि हमें मैपिंग के अंदर दो प्रकार के सवाल आते हैं UPSC के अंदर से।
एक सवाल आता है जो प्लेसेस डायरेक्टली बुद्धा के साथ जुड़ी हुई है सर, ठीक है, जहां बुद्ध ने विजिट किया था, तो वी विल फाइंड कि बुद्ध ने विजिट किया था या उनकी बर्थ प्लेस है जो डायरेक्टली उनके साथ जुड़ी हुई है, वहां से आपको मिलेंगे। दूसरे जो सवाल आपको यहाँ से पूछे जाते हैं वो सीधे सीधे तौर के ऊपर अगर आप समझने की कोशिश करोगे तो आपको पूछा जाएगा वो है इनडायरेक्ट प्लेसेस जो आर्किटेक्चर के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे बुद्ध के मृत्यु के बाद स्तूप कहाँ कहाँ बने थे, बुद्ध के मृत्यु के बाद कहाँ कहाँ विहार और चैत्य बनने की शुरुआत हुई थी। विहार और चैत्य क्यों? क्योंकि बुद्ध की जब मृत्यु हुई तो over period of time in the ancient period उनके जो फॉलोअर्स थे, खास करके संघ के फॉलोअर्स थे, ये संघ के फॉलोअर्स के लिए बहुत सारे मॉन्यूमेंट्स बनते हैं। तो ये जो मॉन्यूमेंट्स है उनकी लोकेशंस कौन सी कौन सी थी। इसके साथ साथ हमें ये भी देखने को मिल रहा है कि विहार चैत्य के साथ साथ जो अदर फॉर्म ऑफ मॉन्यूमेंट्स है वो भी हम लोग के लिए बहुत प्रोमिनेंट हो जाता है। और इससे ही हम लोग देखेंगे कि कौन सी कौन सी लोकेशंस और साइट्स है जिनके ऊपर से हम मैपिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से खाली और खाली मैपिंग में, याद रखना कि इसमें दो प्रकार के सवाल आते हैं, एक तो माइक्रो लेवल के क्वेश्चंस आते हैं और एक आता है मैक्रो लेवल का क्वेश्चन। सुनिए मेरी बात, एक आता है माइक्रो लेवल का क्वेश्चन जहां मैपिंग के अंदर बहुत डेप्थ में सवाल पूछे जाते हैं। जैसे अजंता के ऊपर पूछ देगा कि अजंता कौन सी नदी के किनारे आई हुई गुफाएं है, या आपको इसी के अंदर से सवाल पूछा जा सकता है। से फॉर एग्जाम्पल महाबलीपुरम और अजंता एक ही संप्रदाय को डेडिकेटेड केव आर्किटेक्चर का एक प्रकार था। खैर वो नहीं था क्योंकि इसके ऊपर UPSC ने ऑलरेडी सवाल पूछ दिया था और आपको बोला था कि भाई अजंता और महाबलीपुरम के बारे में बताइए, और बोला बोला कि it is built in the same period and it is having the same religious denomination. खैर Mahabalipuram has got mainly Hindu, Vaishnavite, Shaivite and Shakti traditions reflected as a part of art, and Ajanta has purely Buddhist architecture sir. Okay, तो हमें ये क्लैरिटी होनी चाहिए इसके अंदर से कि भाई देखिए ये बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर का एक प्रकार था, है ना। दूसरा पूछा क्या कि दोनों के अंदर रॉकेट मॉन्यूमेंट्स है, फिर आपको ऑप्शंस दे दिए गए। इस बार 2023 की प्रीलिम्स के अंदर आपको एक सवाल पूछ दिया गया था कि धन्य कटक नाम का जो शहर है या धन्य कटक नाम की जो जगह है जहां पे महासंगिका करके एक संप्रदाय ओरिजिनेट होता है या महासंगिका नाम का एक संप्रदाय वहां पे रह रहा था, वो कौन से रीजन में लोकेटेड है, है ना। तो आप देखिए कि ये भी मैपिंग बेस्ड क्वेश्चन ही है। और उसके बाद आपको चार क्वेश्चन डाल दिए ऑप्शंस के अंदर, आंध्र, गांधार, कलिंग और मगधा। आप देखोगे तो यहाँ पे आपको चार ऑप्शंस डाल दिए, आंध्र, गांधार, कलिंग और मगध। और उसके बाद आपको पूछा गया कि भाई आइडेंटिफाई करके बताइए where is Dhanyakataka located sir. Okay, तो इस तरह के जो सवाल आपको पूछे गए हैं, जो नेचर ऑफ क्वेश्चन है उसमें मैपिंग करना बहुत जरूरी है। इसके पार्ट वन के अंदर सुनिए मेरी बात, इसका जो पार्ट वन है उसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक अवेलेबल करवा दी गई है, प्लीज देख लीजिएगा। इसको आप पार्ट टू के साथ जोड़िएगा सर। ओके, तो आज का हमारा जो सेशन है वो बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर साइट्स के साथ है, जैसे लुम्बिनी है, जैसे श्रवस्ती है, जैसे कपिला वस्तु है, बाकी अगर आप देखोगे तो काशी आपको देखने को मिलता है, सारनाथ देखने को मिलती है। ये सब जगह वैसी जगह थी जहाँ बुद्ध ऑलरेडी जाके आ चुके हैं और वो उनके जीवन के साथ सीधे सीधी जुड़ी हुई जगह है। उनके ऊपर हमने ऑलरेडी एक सेशन लिया हुआ है। आप इसके वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर लिंक के ऊपर क्लिक करोगे तो you will get all the details of that session. तो मैं उसके ऊपर नहीं जा रहा हूं, मुझे आज आपको पार्ट टू करवाना है जहां बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर साइट्स और मेनली हमें देखनी है कि बुद्धा के रिलेटेड जो स्तूप आर्किटेक्चर, बुद्धा के related we will come to know कि जो मॉन्यूमेंट्स और प्लेसेस है वो हमें देखना है, और साथों साथ हमें बेसिकली पिलर आर्किटेक्चर या विहार आर्किटेक्चर इन सब के ऊपर फोकस करना है सर, ठीक है। तो एक एक करके आपको बताता हूं कि बुद्धा के मृत्यु के बाद इमीडिएटली क्या बनेगा। तो याद रखना कि बुद्धा के मृत्यु के बाद जो प्लेसेस रिलेटेड है वो दो जगह से जुड़े हुए हैं। एक तो स्तूपा के रिलेटेड प्लेसेस है, दूसरे चैत्य और विहार के रिलेटेड प्लेसेस है। बाय द वे चैत्य और विहार क्या हुआ करते थे? तो याद होगा कि चैत्य were the prayer halls, okay ना, समझे? प्रेयर हॉल्स क्यों? क्योंकि वी विल फाइंड कि अपने चित्त को, अपने दिमाग को, अपने मन को, अपने माइंड को एक जगह के ऊपर फोकस करके मेडिटेट करके जब आप मोक्ष प्राप्ति के रास्ते के ऊपर जाते हो, चैत्य हॉल के रूप में पहचाना गया। और दूसरा था विहार, जहां पे वी विल सी कि बहुत सारे रेसिडेंसेस बनते थे। इट्स अ प्लेस जहां पे मॉन्क्स रिसाइड किया करते थे। ये मॉन्क्स के रेसिडेंसेस की जो प्लेसेस हुआ करती थी उसको हम लोग कहते हैं विहार सर, ओके। तो वी विल फाइंड कि after the death of Buddha the Sangha followers, संघ के जितने भी फॉलोअर्स थे बुद्ध के मृत्यु के बाद ये चैत्य और विहार का निर्माण कराएंगे उनके फॉलोअर्स, उनके राजा। और यही संघ के फॉलोअर्स बुद्ध के मृत्यु के बाद स्तूप आर्किटेक्चर को भी कन्वर्ट करवाएंगे। क्यों? क्योंकि बुद्ध ने कहा था कि मेरे मृत्यु के बाद, है ना, पाली के अंदर उन्होंने एक शब्द का मेंशन किया गया था जिसका नाम था थुप्पा। उन्होंने कहा था अपने विचारों को कैद करते हुए कि मेरे मृत्यु के बाद थुप्पो का निर्माण करवाना। थुप्पा इज बेसिकली पाली और प्राकृत वर्ड फॉर स्तूपा। और बुद्ध ने यह बताने की कोशिश की थी कि when I pass away my relics, यानी कि मेरी जितनी भी अस्थियां है, ये अस्थियों को स्तूप के अंदर रखना सर, ओके। तो इस तरह से after the death of Buddha, Buddha जहां जहां गए थे उनके कोई राजाओं के साथ जो निकटतम संबंध हुआ करते थे उन सब जगहों के ऊपर क्या बनता है, स्तूप बनता है। तो पहली जो जगह है वो है बेसिकली स्तूप आर्किटेक्चर के रिलेटेड, और हमें ये पता होना चाहिए कि कहां कहां पे स्तूप बनेंगे सर, ठीक है। दूसरी बुद्धा के रिलेटेड बहुत इंटरेस्टिंग सवाल यहां से बनता है, वो सवाल हमें पता होना चाहिए, that is with reference to I would say related to the councils of Buddhism. तो हमें ये भी पता होना चाहिए।
तो दोस्तों हमें ये भी पता होना चाहिए कि बुद्ध के मृत्यु के बाद इमीडिएटली वी विल फाइंड कि काउंसिल्स हुए थे। काउंसिल्स का मतलब यह है कि देयर विल बी प्लेसेस जहां बुद्ध के फॉलोअर्स मिलेंगे और मिलने के बाद आर्किटेक्चर के साथ साथ यहाँ पे चार जगह के ऊपर मीटिंग करेंगे और मीटिंग करने के बाद यहाँ पे लिटरेचर का डेवलपमेंट होगा सर, ठीक है। तो संघ के फॉलोअर्स बेसिकली काउंसिल्स में मिलते हैं, हमें काउंसिल्स की प्लेसेस भी पता होनी चाहिए विथ रिस्पेक्ट टू buddhism की कहाँ कहाँ काउंसिल्स हुए। हमें स्तूप के प्लेसेस भी पता होने चाहिए कि कहाँ कहाँ इंपॉर्टेंट स्तूप आए हुए हैं। इसके सिवाय वी विल ऑल्सो फाइंड कि संघ और बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर के पॉइंट ऑफ व्यू से हमें प्लेसेस ऑफ लर्निंग भी मिलेंगे बहुत सारे। प्लेसेस ऑफ लर्निंग का मतलब यह है कि buddhism के अंतर्गत बहुत सारी यूनिवर्सिटीज बन के आई हैं। So there are many universities that established in India in ancient era is also related to Buddhism. तो there is every possibility कि UPSC might ask you a question with respect to which university has the significance और तक्षशिला नालंदा के ऊपर एक बार सवाल आ चुका था। By the Takshashila is not a Buddhist architecture और a Buddhist place of learning in a proper sense, क्योंकि तक्षशिला एक ऐसे दौर के अंदर निकल के आई थी जहां वी विल फाइंड कि प्री बुद्धिस्ट उसको कहते हैं। सातवीं शताब्दी के बाद ही उसका ओरिजिन हो चुका था। लेटर पीरियड में थोड़ी बहुत buddhism की नॉलेज भी वहां पे इंपार्ट की गई थी, पर इनिशियल दौर के अंदर we will come to know कि तक्षशिला जो थी वो पहले से ही एग्जिस्ट कर रही थी। तो आपको centres of learning, places of learning भी पता होना चाहिए विथ रिस्पेक्ट टू buddhism. तो एक एक करके चलते हैं कि पहला जो ऑफिशियल पॉइंट है जहां से आपको सवाल आ सकता है वो है the places where the four Buddhist councils had taken place. Okay, तो you might be aware after the death of Buddha we will see कि the Buddhist Sangha had so much of problems going on. The problems was with respect to Buddha के teachings, the problems was with respect to what should be the learnings of Buddha and the rules of the Sangha. तो संघ के रूल्स को कोडिफाई करने के लिए, बुद्धा के टीचिंग्स को कोडिफाई करने के लिए, बुद्धा की फिलॉसफी को वी विल सी कि एक दर्शनिक रूप में और अल्टीमेटली उसको सिग्निफाई करने के लिए, और जितना भी संघ के अंदर इंस्टीट्यूशंस था, जो स्कीज्म हो रहा था, उसको रोकने के लिए और उसको इंस्टीट्यूट करने के लिए विल कम टू नो कि चार काउंसिल्स हुई जो उस पीरियड में हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट थी। सबसे पहली काउंसिल होती है राजगीर के अंदर, याद रखना। तो राजगीर तो इंपॉर्टेंट प्लेस ही, ही बुद्धा के साथ, क्योंकि बिंबिसार भी वहां से बिलोंग करते थे, बुद्ध गए भी थे वहां से, बुद्ध को सरीपुत्र और मोगलन्ना दोनों मिले हैं। राजगीर के अंदर ही फर्स्ट काउंसिल होती है, तो राजगीर के ऊपर आपको अलायदा सवाल आ सकता है क्योंकि ये मगध की इंपीरियल कैपिटल भी थी। और ये जो पहली काउंसिल थी ये किसने करवाई थी, आपको ये भी पूछा जा सकता है कि अजातशत्रु करके एक राजा था।
जो ये फर्स्ट काउंसिल को करवाएगा। तो please remember the name Rajgir, please do recall the role of Ajatashatru and his contribution. किसने इसको हेड किया था वो भी पूछा जा सकता है। तो it was, we will see a Buddhist saint called as Mahakashyap और Kashyap who had contributed to the first Buddhist council. In fact, under the first Buddhist council only, we'll come to know about the literature of Buddhism, where Vinay Pitaka and the Sutta Pitaka were respectively compiled at that time, sir. Okay, तो ये दोनों की दोनों पाली लिटरेचर की किताब है, आनंद और उपाली के द्वारा विल सी की कंपोज की गई थी over a period of time, sir, getting open. Okay, तो हमें ये क्लैरिटी होनी चाहिए कि किस तरह से यहाँ से डेवलपमेंट हुआ और कैसे यहाँ इसकी एक significance है सर। ओके, उसके बाद जो सेकंड प्लेस है वो है वैशाली सर, है ना, समझे। अब आप देखोगे कि क्या वैशाली के अंदर बुद्ध गए थे कि नहीं गए थे, तो याद रखना कि Buddha had visited Vaishali over a period of time. It used to be the main capital of the Licchavis at that time. जो वच्छी, वज्जी क्लैन हुआ करता था उसके अंदर जो गणसंघ थे उनके अंदर से वैशाली के अंदर एक नगरवधु भी हुआ करती थी आम्रपाली, वहां पे भी बुद्ध पहले भी विजिट किए गए थे। ये वैशाली नाम की जगह के अंदर सेकंड काउंसिल होती है। उसके पीछे का कारण ये है कि बिहार के अंदर ही वी विल फाइंड कि इस दौर के अंदर एक नई डायनेस्टी पावर के ऊपर आई थी जिसका नाम था वी विल सी कि काल अशोका। काल अशोका या कालवर्मन करके एक राजा आपको देखने को मिलेगा और इसके द्वारा वी विल सी कि सेकंड काउंसिल बुलाई गई थी। ये जो सेकंड काउंसिल जब बुलाई गई, इसकी इंपॉर्टेंस ये है कि ये वैशाली उनकी कैपिटल थी टेम्पररी पीरियड के अंदर, और इस दौर के अंदर वी विल फाइंड कि buddhism में पहली बार स्कीज्म होता है। तो वैशाली की इंपॉर्टेंट इंडियन हिस्ट्री के साथ और buddhism history के साथ ये है कि वेरी फर्स्ट स्कीज्म यानी कि buddhism में बंटवारा आपको देखने को मिलता है। अब आप पूछोगे कि सर buddhism में वैशाली के अंदर किस बात को लेके बंटवारा हुआ था और क्यों बंटवारा हुआ था, कैसे हुआ था, तो उसके लिए आपको थोड़ा बैकग्राउंड में जाना पड़ेगा। और अगर आपको विनय पिटक पता होगा जो फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल के बाद लिखी गई थी, it was a book on the rules and regulation of the Sangha, and Sutta Pitaka it was a book on the teachings of the Sangha. We will come to know कि ये जो वैशाली करके जो जगह है वहां पे एक समूह था बुद्धिस्ट संघ का, जिन्हें हम लोग कहते हैं वज्जीपुत्रस। क्या कहते हैं? वज्जीपुत्रस। ये जो वज्जीपुत्रस करके जो समूह था, इन्होंने विनय पिटक के नियम बदलने की कोशिश की और इसको लेके जो एक दूसरा ग्रुप था संघ के अंदर, इसको कहा जाता है थेरावादिन। ये थेरावादिन लोगों ने मना कर दिया और कहा कि भाई देखो हम नियम नहीं बदलना चाहते, हम तो थेरा के बताए रास्ते के ऊपर चलेंगे, हम थेरा सेंट्रिक जो डायमेंशन है उसको ही फॉलो करेंगे, and there is no point of changing the rules and regulations. इसी का परिणाम हमें देखने को मिलता है, इसी का ही significance हमें देखने को मिलेगा कि सेकेंड काउंसिल तक आते आते विल फाइंड कि इसके अंदर इश्यूज क्रिएट हुए। सेकेंड काउंसिल किसकी अध्यक्षता में हुई थी? कालाशोका के अंदर।
यहाँ पे ही वैशाली के अंदर वी विल फाइंड की स्कीज्म हुआ, significance के रूप में याद रखना। इसी के अंदर एक चीज और जो अगर हमें याद रखनी है तो हम क्या याद रखेंगे, तो हम ये भी रिटेन करने की कोशिश करेंगे कि ये जो वज्जीपुत्र से ओवर पीरियड ऑफ टाइम एक नया संघ बनाते हैं, इसी को ही कहा जाता है महासंघिकास, है ना। तो आपको पूछा जा सकता है कि वैशाली का इंपॉर्टेंस buddhism में क्या था, तो सेकेंड काउंसिल के रूप में तो था ही, पर हमको ये भी याद रखना है कि वैशाली का इंपॉर्टेंस महासंघिकास के पॉइंट ऑफ से भी बहुत ही इंपॉर्टेंट था। इसके सिवाय तीसरी थी पाटलिपुत्र। पाटलिपुत्र में अशोक खुद ये मीटिंग बुलवाएगा और अशोक चाहता था कि buddhism में कोडिफिकेशन हो, अशोक चाहता था कि buddhism में उसकी ग्लोरिफिकेशन हो, और इसके लिए थर्ड काउंसिल पाटलिपुत्र में हुई। पाटलिपुत्र की काउंसिल की इंपॉर्टेंस क्या है दोस्तों, तो हमेशा याद रखना कि पाटलिपुत्र के अंदर त्रिपिटक का निर्माण हुआ था। त्रिपिटक मतलब buddhism की जो तीनों किताबें हैं उसकी फाइनल कंपाइलेशन अशोक के समय पे आपको मिलेगी सर। ओके, तो उपगुप्त करके एक बुद्धिस्ट संत थे, इनका दूसरा नाम मोगालीपुत्र तिस्सा भी है। कुछ लोगों का मानना है कि तिस्सा और उपगुप्त अलग-अलग एंटिटीज है। हम इनको हिस्टोरिकली या ज्यादा डिबेट में ना पड़ते हुए एक ही देखते हैं, क्योंकि किताब सेंट्रिक देखेंगे तो एक ही मिलेगा। ये जो उपगुप्त या तिस्सा नामक जो व्यक्ति है, इन्होंने ही वी विल सी कि थर्ड काउंसिल को हेड किया था। इंपॉर्टेंट बात हमारे लिए ये भी है कि ड्यूरिंग दिस टेन्योर और during this period only the Tripitaks were compiled and the Mahasangikas, who were a very prominent sect in the Bihar region at that time, they were expelled by Ashoka. Ashok ने उनको एक्सपेल कर दिया, कहा कि भाई देखो तुम कुछ काम के लायक नहीं हो, तुमने मेरे बौद्ध धर्म और बौद्ध संघ के अंदर बंटवारा किया है, और मैं तो ये जो थेरावादिन यानी कि जो हीनयान करके समुदाय लेटर बनेगा उसी को ही सच्चा बौद्ध संप्रदाय के रूप में मानता हूं। तो इस तरह से तीसरी काउंसिल के अंदर वी विल फाइंड कि buddhism के अंतर्गत जो एंशिएंट आर्किटेक्चर की जो लोकेशन है वो निकल के आई। चौथी होती है कनिष्कपुरा, या इसी को ही वी विल सी आज के मॉडर्न डे कश्मीर कुंडलवन रीजन के अंदर पहचानते हैं। कुछ लोगों का मानना है कि आज का जो श्रीनगर है उसी रीजन के अंदर वी विल फाइंड कि फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी। तो Kashmir is also important seat for Buddhism. आपको उस टाइम पे कभी-कभी याद नहीं रहता है कि इनमें से कौन सी कौन सी प्लेसेस वी विल फाइंड कि buddhism के साथ जुड़ी हुई है। तो वी शुड शो कि there is a place called as Kanishkapura, क्योंकि कनिष्क करके जो राजा थे उन्हीं के द्वारा ये ऑर्गेनाइज की गई थी। And during this organisation of the fourth council we will come to know कि Kanishka will be inviting all the Buddhist scholars across the country, और फाइनली buddhism में दो संप्रदायों का कंपाइलेशन किया गया called as Hinayana and Mahayana sir. Okay, Hinayana were the followers of Buddha, जो बुद्ध को टीचर के रूप में देखते हैं, and Mahayana were the followers of Buddha जिनका मानना था कि बुद्ध एक मूलतः से एक टीचर है और टीचर के साथ साथ गॉड भी है सर। ओके, ये दोनों की दोनों फंडामेंटल चेंज हुआ, यहाँ से हमको पता होना चाहिए। ये जो फोर्थ काउंसिल थी ये वासुमित्र नाम के एक बुद्धिस्ट स्कॉलर के द्वारा प्रिसाइड की गई थी, ये भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट फैक्ट हो जाती है। तो आपको प्लेसेस में बुद्धिस्ट काउंसिल के चार प्लेसेस याद रहेंगे, एक है राजगीर, वैशाली, पाटलिपुत्र एंड कनिष्कपुरा कश्मीर के अंदर। ये चार प्लेसेस हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। दूसरी बात मैंने बताया कि बुद्धिज्म के ऊपर से आपको जो सवाल आएँगे वो एक तो चार काउंसिल्स के आ सकते हैं कि इनमें से कौन सी कौन सी जगह के ऊपर काउंसिल्स हुए थे, या which of the following places were later on made the centre for councils in Buddhism, इनमें से कौन सी जगहों के अंदर बुद्धिस्ट काउंसिल्स की सेटअप की गई थी या उसकी इंट्रोडक्शन की गई थी। इसके सिवाय जो दूसरा सवाल आएगा वो आपको पूछा जाएगा स्तूप के हिसाब से। अब याद रखना कि स्तूप एक पाली शब्द है जिसका नाम है थूपा। ये स्तूप दो बार बन के आए थे। एक ऐसे स्तूप जिनके अंदर बुद्ध की अस्थियाँ रहती है उसको कहा जाता है शारीरिक स्तूपा। एक ऐसे स्तूप जिनके अंदर बुद्ध की अस्थियाँ रहती है उनको कहा जाता है शारीरिक स्तूपा, याद रखिएगा सर, ठीक है। और दूसरे ओवर पीरियड ऑफ टाइम ऐसे स्तूप बने जिन्हें हम लोग कहते हैं कोमेमोरेटिव स्तूपा और वोटिव स्तूपा। ये वैसे स्तूप थे जिनके अंदर बुद्ध की अस्थियाँ नहीं हुआ करती थी, पर वो एक सिंबल्स के रूप में एस्टेब्लिश किए गए थे। और यहाँ पे भी we will come to know कि बुद्धिज्म, बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर और बुद्धिस्ट हिस्ट्री के साथ जुड़ी हुई बहुत सारी बातें और जगहें हमें मिलेगी सर। ओके, तो हमें पहले ऐसे जगह ढूंढनी है जहाँ पे बुद्ध की अस्थियों वाले स्तूप है। कितने? बुद्ध की अस्थियों वाले। अब which are the places where Buddha's relics were passed away? तो बुद्ध की मृत्यु अगर आपको पता होगा तो कुशीनगर में हुई थी। So when Buddha passed away at a place called as Kushinagara, तो कुशीनगर में उनकी जब अग्निदाह के बाद उनकी जो भी अस्थियाँ थी, उनकी जो रेलिक्स थी, उसको लेके लड़ाइयाँ हो गई। लड़ाई क्यों हुई? क्योंकि हर एक किंगडम के शासकों का ये मानना था कि बुद्ध हमारे प्रियतम थे, बुद्ध ने हमें रास्ता दिखाया था, बुद्ध को हम भगवान और गुरु के रूप में मानते हैं, तो उनके स्तूप और उनकी अस्थियों का रखने का अधिकार हमारा होना चाहिए। तो जो बुद्ध ने पूरे जीवन में अहिंसा का आधार बनाते हुए लोगों को लड़ने के लिए मना किया था, उनके फॉलोअर्स ने उनका उल्टा कर दिया। और इसका परिणाम ये आया, इसका कंट्रीब्यूशन ये आता है कि बुद्ध के मृत्यु के बाद उसको लेके संघर्ष हो गई। ये संघर्ष में फाइनली द्रोणा नाम के एक ब्राह्मण इकट्ठे हुए और उन्होंने कहा कि भाई देखिए, एक काम करते हैं, बुद्ध के जीवन के साथ इमीडिएटली जो जो किंगडम्स जुड़े हुए हैं, जहाँ पे बुद्ध कभी ना कभी गए हुए थे, जहाँ उनके मतलब काइंड ऑफ चरण पादुका या उनकी जो प्रभाव है वो सबसे ज्यादा रही है, उन सब किंगडम्स के अंदर हम लोग अस्थियों को बांट देते हैं। इस तरह से इमीडिएट कंटेक्स्ट में बुद्ध के मृत्यु के बाद करीबन आठ ऐसी जगह है वहां पे we will come to know कि स्तूप बनेंगे। तो पहला याद रखेगा कि पाली लिटरेचर के पॉइंट ऑफ व्यू से वी विल फाइंड कि there are eight places, main places where the stupas were being made. ये स्तूप कहाँ कहाँ पे बनते हैं? तो एक है राजगीर, मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ा दिया है, और वैशाली। राजगीर एंड वैशाली का इंपॉर्टेंस ये है कि इन दोनों जगहों के ऊपर तो काउंसिल भी हुई थी ओवर पीरियड ऑफ टाइम। तो राजगीर एंड वैशाली इसके लिए, क्योंकि यहाँ तो काउंसिल भी होती है, फर्स्ट काउंसिल ही राजगीर के अंदर हुई सर, ठीक है। वैशाली की बात करेंगे तो सेकंड काउंसिल ही यहाँ पे हुई, बट सेकंड काउंसिल हुई उसके पहले यहाँ पे स्तूप बन गया था। याद रखिएगा कि before the first and the second council took place there were already, we will see the stupa was made. There is a place called as Kapilavastu. It is a birthplace of Buddha. Buddha की बर्थ प्लेस है। इसी तौर के ऊपर आपको एक जगह देखने को मिलती है अलकप्पा, ये भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है सर, ठीक है ना, समझे। तो वी विल फाइंड कि all this are important places in Buddhism. There is a place called as Ramagrama, there is a place called as Vethadipa, there is a place called as Pava और Pavapuri, and there is also place called as Kushinagar and Piprahwa sir, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग देखेंगे कि इस आठों की आठों जगहों की अपनी प्रासंगिकता है और ये वही आठ जगह है जहां पे बुद्ध की अस्थियां यानी कि बुद्ध के रिलिक्स लगाए गए थे और यहाँ पे ये रिलिक्स के ऊपर एक हेमिस्फेरिकल डोम बनाया गया था सर, ठीक है, समझे। ये वो जगह है जहां बुद्ध सीधे सीधे जुड़े हुए थे या इनके शासक बुद्ध के फॉलोअर्स थे, बुद्ध की फैमिली के साथ जुड़ी हुई जगह मिलेगी। जैसे कुशीनगर में आपको पता ही होगा कि बुद्ध की मृत्यु हुई थी, इसके लिए ये इंपॉर्टेंट जगह है। पावा या पावापुरी बड़ी सिग्निफिकेंट जगह है क्योंकि it is related to Mahavira as well, क्योंकि महावीर के साथ भी और जैनिज्म के साथ भी ये जगह सिग्निफिकेंट है। वैसे ही पीपर हाव है ना, पीपल वाहन करके ये जो जगह है, यहाँ पे सबसे ओल्डेस्ट स्तूप आया हुआ है। ओल्डेस्ट का मतलब यह है कि इतने सारे स्तूप बने, उसमें सबसे पुराना स्तूप जो इमीडिएटली बुद्ध के मृत्यु के बाद बना था, ऐसा कहते हैं कि पीपर हाव करके जगह के अंदर बन के आया था। तो इस तरह से हम लोग जब स्तूपा आर्किटेक्चर की बात करेंगे, बुद्ध के जीवन के साथ जो रेलिक्स बेस्ड स्तूपा है, सुनिए मेरी बात, मैं शब्द यूज कर रहा हूं रेलिक्स बेस्ड स्तूपा है, ऐसी रेलिक्स बेस्ड जहां बुद्ध की अस्थियां सीधे सीधी जुड़ी हुई है।
ये वो स्तूपा है जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट प्लेस के रूप में निकल के आते हैं। अगर आप हिस्टोरिकल कंटेक्स्ट के अंदर देखने की कोशिश करिए तो हमें कभी-कभी ये भी पता होना चाहिए कि what is the significance of this places in the historical context, getting point, okay. तो अगर आप हमें देखोगे और अगर आप हिस्टोरिकल कंटेक्स्ट के अंदर समझने की कोशिश करिए तो ये वो स्तूपा है जहाँ कहीं ना कहीं बुद्ध के रिलिक्स और बुद्ध की अस्थियाँ और कुछ कुछ घटनाएँ यहाँ पे जुड़ी हुई आपको मिल जाएगी सर, ओके। तो हमें उसकी लोकेशंस, उसके रिलेटेड जो भी घटनाएँ हैं वो सब हमें पता होनी चाहिए सर, है ना, समझे। एंड वी विल फाइंड कि इन सब जगहों के ऊपर जो द्रोणा करके ब्राह्मण थे उनका भी एक बहुत बड़ा योगदान आपको यहाँ से मिलता रहेगा सर, ठीक है। तो उनके मृत्यु के बाद ये सब बनी थी, इसके लिए इंपॉर्टेंट है। जैसे रामग्राम आपको देखने को मिलता है, रामग्राम वो जगह हुआ करती थी जहाँ लेटर ऑन अशोक भी जाने की कोशिश करेगा। तो प्लीज डू द मैपिंग, है ना। मैं तो यही सजेस्ट करूँगा कि आप मैपिंग करिए, उसको अच्छा खासा एक तरह से इनफैक्ट है ना लोकेशन वाइज उसको डिवाइड कर दीजिए, और इस तरह से क्या होगा कि अगर क्वेश्चन पूछा भी गया तो आराम से आप उसको आइडेंटिफाई कर सकते हो कि भाई देखो कौन सी कौन सी जगह के ऊपर स्तूप आया हुआ है और कहाँ पे नहीं आया हुआ है सर, ठीक है। अब देखिए ये तो मेन प्लेसेस हो गई विथ रिस्पेक्ट टू बुद्धिज्म जहाँ पे स्तूप बने थे रेलिक्स के रूप में। अगर आपको बुद्धिज्म की हिस्ट्री पता है, if you are able to recall the history of Buddhism in India, तो you might also be aware about certain places जहाँ बुद्ध में रेलिक्स इमीडिएटली नहीं थे। एक्चुअली हुआ क्या कि अशोक जब सत्ता के ऊपर आया तो अशोक ने कहा कि भाई मुझे भी स्तूप बनाने हैं, और अशोक कितने स्तूप बनाएगा, तो there is a Sri Lankan history book, उसमें यह लिखा गया है कि अशोक ने चौरासी हजार स्तूप बनाए हैं। कितने हैं? 84,000 स्तूप बनाए हैं। ये थोड़ा एग्जेजरेशन है, दिव्यवादन और वी विल सी कि महावंश नामक जो श्रीलंका के इतिहास की किताब है उसमें यह बात लिखी गई है कि Ashoka was so much interested in building stupas that he created around 84,000 stupa. But then we will come to know कि डायरेक्टली तो पॉसिबल नहीं है कि एक राजा अपने जीवन के कार्यकाल के अंदर चौरासी हजार स्तूप बनाए। तो अशोक ने कुछ-कुछ शारीरिक स्तूपों का निर्माण किया। शारीरिक का मतलब यह है कि एग्जिस्टिंग बुद्ध की रेलिक्स को हटा के नए स्तूप बनाए और कुछ-कुछ वोटिव स्तूपों का निर्माण किया। वोटिव का मतलब है कि एक commemorative, commemorative point of view से अपने सिंबल्स को आइडेंटिफाई करने के लिए उसने स्तूप आर्किटेक्चर का निर्माण किया सर, ठीक है। जैसे अगर आप देखोगे तो आपको अशोक के द्वारा बना हुआ दिखेगा सांची का स्तूपा सर, ओके। अशोक ने वी विल फाइंड कि सांची के स्तूप का निर्माण कराया। उसकी वाइफ हुआ करती थी सांची के ही बहुत बड़े बिजनेसमैन की डॉटर लोक महादेवी, इसकी पर्सनल सुपरविजन के अंदर we will come to know कि ये सांची के स्तूप का निर्माण किया गया। ये सांची के स्तूप को महास्तूप के रूप में भी हम पहचानते हैं। हमें उसके बारे में भी एक फैक्चुअल अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। अगर UPSC आपको पूछता है कि इनमें से कौन सी स्तूप के अंदर महास्तूप की टाइटल दी गई है तो ये सांची का स्तूप है। वैसे ही अगर आप देखोगे तो हमें एक और स्तूप देखने को मिलता है, बैराट स्तूप। ये भी अशोक के द्वारा ही बनता है। इंटरेस्टिंग कहानी ये है कि बैराट का जो स्तूप है ये अशोक ने जयपुर के पास मत्स्य करके जो किंगडम हुआ करता था, एंशिएंट जनपद हुआ करता था, वहां पे ये बनाया था। आज की तारीख में बैराट के स्तूप के अंदर हमें कुछ मिलेगा नहीं, क्योंकि ज्यादातर मॉन्यूमेंट्स जो है उसके अंदर के बिखर गए हैं। But we should be aware about this part, है ना। हमें इस पार्ट के अंदर अवेयर होना चाहिए कि कहां कहां कौन से स्तूप बने हैं। अब जैसे सांची का स्तूप एक ऐसा स्तूप है जहां we will also see this part over a period of time where we will also understand कि इसको तोड़ा भी गया था। जैसे पुष्यमित्र शुंग करके एक राजा था, उसने उसको तोड़ दिया, और उसके बाद पुष्यमित्र शुंग का लो छोकरा था जिसका नाम था अग्निमित्र शुंग, उसको रिपेयर करेगा। वो मालवी का अग्निमित्र में उसकी कहानी लिखी गई है। ऐसा ही एक और स्तूप है भरहुत स्तूप। भरहुत स्तूप जो है ये भी मध्य प्रदेश के अंदर ही आया हुआ है और इसको बनाया ही था अग्निमित्र स्तूप ने या अग्निमित्र शुंग ने। तो इस तरह से there are many stupas which are not having direct relics inside it, but along with the not having the relics, they are commemorative in nature, they are votive in nature. Commemorative और votive का मतलब ये है कि ये वैसे स्तूप है जो इन मेमोरी में पब्लिश किए गए हैं, तो हमें क्लैरिटी होनी चाहिए सर। ओके, ये सांची के स्तूप में इंटरेस्टिंग कहानी ये भी है कि बुद्ध के दो फॉलोअर्स थे, सरीपुत्र और महामोगलन्ना। ये सरीपुत्र और महामोगलन्ना की भी लोकेशंस के लिए बड़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इनके स्तूप भी यहाँ पे ही आए हुए हैं। तो आपको पूछा जा सकता है कि सांची की हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस क्या है। Sanchi is also UNESCO world heritage site, और लेटर ऑन फिर सातवाहनों ने उसके ऊपर आके तोरण बनाए, याद रखिएगा सर। ओके, इसके सिवाय we will come to know about the stupa complex of the north west part of the country. North west part of the country का मतलब यह है कि आज के पेशावर और गांधार वाले रीजन के अंदर हमें काफी सारी जगह के ऊपर स्तूप मिलेंगे। जैसे कनिष्क करके एक राजा हुआ करता था in the post Mauryan India, उसने पुरुषपुर यानी पेशावर के अंदर स्तूप बनाया था। ये पेशावर स्तूप बड़ा प्रोमिनेंट था।
क्योंकि ये टावर स्तूप का एक प्रकार था। वैसे ही गांधार के अंदर ही we will come to know कि आपको स्तूप मिलेंगे तक्षशिला वाले रीजन में। एक का नाम है धर्मरजी का stupa. This is also prominent area where we will come to know कि the stupa was made in the post Mauryan period. Post Mauryan period का मतलब क्या है कि मौर्यस के बाद वाले पीरियड के अंदर इन सब जगह के ऊपर स्तूप बने थे। ये स्तूप का continuation we will also see down कि भारत के अलग-अलग विस्तारों में हुआ। जैसे यहाँ गांधार में जहाँ बुद्ध की प्लेसेस थी वहाँ पे कुछ-कुछ सेंट्रल इंडिया के अंदर, वैसे ही एक आध जगह आपको गुजरात के अंदर भी देखने को मिलती है where we will come to know a stupa was located. ये जगह है अरवल्ली डिस्ट्रिक्ट के अंदर, जहाँ से अरवल्ली माउंटेन रेंजेस शुरू होते हैं और इसका नाम है Devni Mori. Devni Mori is located in the north east part of Gujarat, somewhere over here, and it is the starting point of the Aravalli range in Gujarat. याद रखिएगा। इसके साथ साथ अगर आप समझने की कोशिश करोगे तो आज के आंध्र प्रदेश वाले रीजन के अंदर आपको सैकड़ों लोकेशंस मिलेगी जहाँ पे स्तूप बिल्डिंग की एक्टिविटीज को बहुत बढ़ावा दिया गया था। इसमें आपको अमरावती, नागार्जुन कोंडा करके जगह मिलती है। अमरावती के अंदर एक बहुत बड़ा स्तूप हुआ करता था, उसको कहा जाता है महाचैत्य। क्या कहा जाता है? महाचैत्य। वैसे ही अगर आप देखने की कोशिश करोगे तो आपको भट्रापोली करके एक जगह हुआ करती थी, उसके बारे में हमें पता चलता है। वी विल ऑल्सो फाइंड कि इसी पीरियड के अंदर अंकपल्ली और गुटानपल्ली नाम की दो जगह हमको यहाँ से मिलेगी। ये दोनों की दोनों जगहों की भी अपनी हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस है। हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस इसके लिए है क्योंकि हमें ये भी देखने को मिला कि इस जगह के अंदर रॉकेट स्तूप आए हुए हैं। रॉकेट स्तूप का मतलब यह है कि we will come to know कि यहाँ पे एक ही पत्थर को काट के चैत्य और स्तूप बनाए गए थे। वैसे ही आपको ठोटला कोंडा करके एक जगह देखने को मिलेगी which is located in the coastal Andhra Pradesh. It was one of the ports in the Satavahana period, याद रखना। And this was also place जहां पे स्तूप कॉम्प्लेक्स बना हुआ है। वैसे ही आपको आज के कर्नाटका के अंदर एक जगह देखने को मिलती है जिसका नाम है कंगनहल्ली। ये कंगनहल्ली के अंदर आज का जो सन्नति करके एक लोकेशन है, कौन सी है? सन्नति। ये सन्नति के पास वी विल फाइंड कि स्तूप कॉम्प्लेक्स आपको मिलेगा और वहाँ पे भी we will come to know कि सतवाहना पीरियड के स्तूप है, ये ज्यादा से ज्यादा वोटिव स्तूप है, इसमें कोई शारीरिक स्तूप नहीं मिलेगा। शारीरिक स्तूप का मतलब क्या है? तो मैंने आपको बताया है शारीरिक स्तूप वो होते हैं जहाँ बुद्ध की अस्थियाँ रखी जाती है प्रोमिनेंटली। इसके सिवाय स्तूप में प्रोमिनेंट कोई जगह आपको मिलेगी वो आज के सारनाथ में मिलेगी, जहाँ हमें मिलता है एक स्तूप जिसका नाम है चौखंडी स्तूप सर, ठीक है। इसकी डिजाइन थोड़ी अलग प्रकार से है। ये एक्चुअली अशोक के बाद वाले पीरियड में बन के आया था एंड ग्रेजुअल सेंस के अंदर फिर गुप्ता पीरियड और उसके ट्रांजिशन पीरियड में उसको रिपेयर भी करवाया गया था। तो हमें लोकेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत सारी प्लेसेस पता होनी चाहिए जहां पे स्तूप आर्किटेक्चर को निर्मित किया गया था। There are many places where the stupas were made and we need to understand and see the places. दूसरी buddhism के अंदर बहुत सारी मौर्यन साइट्स आई हुई है, पर मुझे लग रहा है कि मौर्यन पीरियड की साइट्स के लिए एक अलग से मैपिंग का क्लास हम लोग लेंगे तो बहुत ठीक रहेगा। क्यों? क्योंकि मौर्यस में जो मैपिंग है, इस मैपिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देखोगे तो आपको रॉक एडिक्ट्स पता होने चाहिए। रॉक एडिक्ट्स में मेजर और माइनर रॉक एडिक्ट्स आपको पता होने चाहिए। वी विल ऑल्सो फाइंड कि रॉक एडिक्ट्स के साथ साथ हमें पिलर एडिक्ट्स के बारे में पता होना चाहिए, हमें केव एडिक्ट्स के बारे में पता होना चाहिए, अशोक के समय के, और उसके साथ साथ हमें बहुत सारे इंस्क्रिप्शंस मिले हैं उसको पता होना चाहिए। हमें वी विल सी कि यक्ष यक्षिणियों की लोकेशंस भी पता होनी चाहिए। तो अलग से इसके ऊपर डिस्कस करेंगे अशोकन पीरियड के अंदर, और ओवरऑल जो बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर का ग्रोथ क्या हुआ उसके ऊपर नहीं जा रहा है। पर आर्किटेक्चर के पॉइंट ऑफ व्यू से buddhism में बहुत सारी बुद्धा की मूर्तियां भी बनी हैं। जैसे मैंने आपको एक लोकेशन अभी जो मैपिंग की बताई उसमें हमने थीमेटिकली डिस्कस किया कि there are various ways where the Buddhist basically architecture is reflected places के रूप में। तो आपको कुछ कुछ जगह स्कल्पचर आर्ट के बारे में भी पता होनी चाहिए। स्कल्पचर आर्ट के प्लेसेस का मतलब यह है कि देर आर प्लेसेस जहां पे खाली और खाली बुद्ध की मूर्तियां मिली हुई थी। कहां कहां मिली हुई थी बुद्ध की मूर्तियां? तो this are all the places where the sculpture art of Buddha was found out sir, ठीक है। Where do we see this places? तो we will find the places like this, जैसे गांधार है, जैसे मथुरा है और अमरावती है। ये basically different school of art है, याद रखना। All the school of art had Buddhist monuments and Buddhist sculptures made at them. सबके ऊपर अलग से एक एक घंटे का अलग से क्लास लिया जा सकता है, पर हम लोग कर रहे हैं मैपिंग वाला पोर्शन, और बिकॉज हम लोग मैपिंग वाला पोर्शन कर रहे हैं तो ज्यादा आपकी टाइम ना लेते हुए और आपको खाली रिवीजन करवाने के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको बताने की कोशिश की जा रही है कि कैसे अलग-अलग जगह के ऊपर वी विल सी कि बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर का निर्माण हो रहा था, कि which are the different different places where the Buddhist architecture was being made sir, getting on point, okay. तो वी विल फाइंड कि Gandhara, Mathura and Amravati, this are also the important places related to Buddhism. Please remember, Gandhara में गांधार स्कूल ऑफ आर्ट, आपकी जो ब्लू ग्रे सैंडस्टोन का उपयोग करके हुए, शिस्ट मटेरियल का उपयोग करते हुए आर्किटेक्चर बनता है, ओनली बुद्धिस्ट था। अमरावती में व्हाइट मार्बल ओनली बुद्धिस्ट था। अमरावती, नागार्जुन कोंडा, वेंगी, गोली, भटरी पोल्लू, ये सब जगह हुआ करती थी जहां पे वी विल सी कि बुद्धा की मूर्तियां मिली हुई है और ज्यादातर नैरेटिव आर्ट के रूप में है। मथुरा एक ऐसी जगह है it's a confluence zone. Confluence zone क्यों? क्योंकि नॉर्थ का कल्चर, ईस्ट का कल्चर, साउथ का कल्चर, वेस्ट का कल्चर, सेंट्रल इंडिया का कल्चर, सब कुछ मथुरा के अंदर आया। And that is one of the reasons Mathura के अंदर जो स्थापत्य की हम लोग बात करेंगे, आर्किटेक्चर की हम लोग बात करेंगे, तो हमें पता चलता है कि अंडर आर्किटेक्चर वहां जैन, बुद्ध, हिंदू और इवन सेक्युलर आर्ट का भी निर्माण आपको मिल जाएगा। इसके सिवा सारनाथ, सारनाथ में चौखंडी स्तूप है। Sarnath is also school of art, याद रखिएगा। क्यों स्कूल ऑफ आर्ट है? क्योंकि वहां पे भी स्थापत्य की वी विल सी की मूर्तियों का विकास हुआ है। इसके सिवा सुल्तानगंज नाम की एक जगह है सर, ओके। सुल्तानगंज में buddhist places के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंस ये है कि वहां पे we will come to know कि एक वहां ये मिला हुआ है, क्या कहते हैं, ब्रॉन्ज की बुद्ध की मूर्ति सर, ठीक है। इनको कहा जाता है Sultanganj Buddha. Please remember this place, it is called as Sultanganj Buddha and that is one of the reasons we will find कि हमें ये पता होना चाहिए कि इसके रिलेटेड कौन सी कौन सी प्लेसेस है। इसके अंतर्गत हमें ये भी पता होना चाहिए कि which are the significant, uh, historical, uh, locations where the Buddhist sculptures were related to it, sir, ठीक है। तो हमें एक ये भी इसके अंदर की कहानी क्लियर हो जानी चाहिए कि कौन सी कौन सी जगह से मूर्तियां मिली हुई है। इसके सिवा buddhism में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट साइट्स आती है, वो है चैत्य एंड विहार की। मैंने आपको बताया था कि ये बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर की मैपिंग की बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेसेस है, याद रखना। Chaitya were the prayer halls and vihara were the place of residences. हमेशा कोई भी एक केव कॉम्प्लेक्स होगा, ये केव कॉम्प्लेक्स में चैत्य विहार दोनों की आपको रेलेवेंस देखने को मिलेगी। नॉर्मली ये देखने को मिलेगा कि विहार की संख्या नंबर ऑफ चैत्य से ज्यादा होंगी। क्यों? क्योंकि विहार में क्या है कि आपको रुकना है तो यू नीड मोर स्पेस, थोड़ी बहुत प्रिवेसी और ये सब भी चाहिए। चैत्य में बड़ा हॉल होता है, नॉर्मली कमरा होता है, ये बड़े हॉल के अंदर ओपन डिस्कशंस हो सकती है, इसके लिए चैत्य विहार दोनों आपको मिलेंगे। ज्यादातर चैत्य विहार आपको वेस्टर्न घाट्स के अंदर मिलेंगे, in the regions located towards Konkan and the Pune Nashik Mumbai region sir, ठीक है। तो इस रीजन्स के अंदर आपको सैकड़ों चैत्य विहार मिलेंगे। मुंबई की कान्हेरी की गुफा आई, कार्ले आई, बेडसा आई, भज आई, कान्हेरी फिर से आ गया सॉरी, अजंता आया है, पित-, पित्तल खोरा है, ये सबके सब बेसिकली केव कॉम्प्लेक्स थे। ज्यादातर केव कॉम्प्लेक्स सातवाहन पीरियड के अंदर ही बन के आए थे। याद रखना कि majority of this cave complex.
They were constructed in the Satavahana period only. So it was in the tenure of the Satavahana where these caves were constructed out. It was also in the tenure of the Satavahana only that the Buddhist architecture flourished in this region, sir. Okay. Ajanta में 29 केव्स है, कभी अजंता के ऊपर अलग से सेशन लेंगे। एंड ये 29 के 29 caves UNESCO world heritage site के रूप में आपको देखने को मिलेगी सर, ठीक है। तो एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, बाकी कभी बाद में डिस्कस करेंगे। कान्हेरी में 100 से ज्यादा गुफाएँ हैं। It is located in Sanjay Gandhi complex. We will also find कि कार्ले है, कार्ले में आपको इंडिया का सबसे बड़ा चैत्य हॉल देखने को मिलेगा, करीबन सौ सवा सौ फीट का चैत्य हॉल बहुत प्रोमिनेंटली आपको मिलता है। इसके सिवाय केव आर्किटेक्चर आपको मिलेगा नानेघाट, कोंडाना, नासिक, जूनागढ़ एंड महाकाली केव्स के रूप में। ये भी ज्यादातर सतवाहना पीरियड के अंदर ही बन के आई थी सर, ठीक है। तो यू कैन इमेजिन कि there are good number of caves located in and around the Western Ghats, जहाँ मैक्सिमम आपको सवाल आ सकते हैं। इसके सिवाय आपको गुफाएँ मिलती है, इलोरा की गुफाएँ, ये भी बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर की एक साइट है मैपिंग के रूप में। इलोरा में हिंदू, बुद्धिस्ट और जैन के सबकी सब है। नॉर्मली राष्ट्रकूट पीरियड के अंदर बनाई गई थी। और एलिफेंटा की खासियत यह है कि इसमें हिंदू और बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर इन दोनों का प्रभाव मिलता है। ये भी राष्ट्रकूट पीरियड के अंदर ही बनाई गई थी सर, ठीक है। तो this are the places where chaityas and vihars were made for the Buddhist monks. ये लोकेशन हमें पता होनी चाहिए क्योंकि आपको ऑलरेडी सवाल आ चुका है कि Mahabalipuram and Ajanta belongs to same religious denomination, whereas Mahabalipuram has a separate religious denomination and Ajanta has a separate religious denomination. मैंने अभी आपको बताया कि अजंता जो है उसमें हमें जो धर्म है वो buddhism मिलता है, महाबलीपुरम के अंदर हिंदुइज्म मिलता है। तो they do not have the same religious identity जो UPSC ने आपको पूछा था। खैर, तो हमें ये क्लैरिटी होनी चाहिए। We should have this clarity with respect to the monuments as well. In fact Chhattisgarh में एक जगह है जिसका नाम है सिरपुर, याद रखना। यहाँ पे मंदिर आया हुआ है, but there was also a monastery attach to it, okay ना समझे, एक स्तूपा मोनेस्ट्री अटैच थी which is located in Sirpur. Sirpur में बहुत बड़ा, अ, अगर आप देखोगे तो वी विल फाइंड कि एक ब्रिक टेराकोटा का मंदिर आया हुआ है, मोस्ट प्रोबेबली गुप्ता और पोस्ट गुप्ता पीरियड के अंदर बना हुआ मिलेगा। बट इंटरेस्टिंग कहानी आपको ये मिलती है कि सिरपुर के अंदर ही we will also find the monuments related to Buddhism, okay. तो आपको ये लोकेशन वाइज एक्सेप्शन में जगह आ सकती है, पता होना चाहिए। इसके सिवाय buddhism में जो दूसरा सवाल आपको पूछा जा सकता है या पूछा गया है, that is called as the centre of learning, है ना। सेंटर ऑफ लर्निंग का मतलब क्या है कि जहाँ पे पढ़ाई होती थी, जहाँ पे टीचिंग दिया गया था। ये सेंटर ऑफ लर्निंग में पाँच जगह ऐसी है जो महाविहार के रूप में थी। किसके रूप में थी? महाविहार के रूप में एंशिएंट इंडिया में एग्जिस्ट करती थी। कौन सी कौन सी महाविहार थी? तो नालंदा, विक्रमशिला, सोमपुरी, उदानपुरी एंड जगदल्ला। इसमें नालंदा जो है वो गुप्ता पीरियड और हर्षा ने उसको रिवाइव किया, फिर पाल पीरियड ने आके उसको और ग्रोथ किया। बाकी की चारों की चारों यूनिवर्सिटीज खाली और खाली पाल डायनेस्टी ने बनाई है। पाँच महाविहार buddhism के सेंट्रिक बहुत ही प्रोमिनेंट है। Nalanda is in we can say Bihar, Vikramshila is in Bihar. इनमें से ये सोमपुरी, उदानपुरी ये बिहार या बंगाल वाले रीजन के अंदर आपको मिल जाएगी और जगदल्ला भी बंगाल में मिलेगी। कुछ कुछ पार्टीशन के बाद उधर चली गई है, यानी कि ईस्ट पाकिस्तान में या बांग्लादेश के अंदर आपको मिल जाएगी। तो हमें इसकी क्लैरिटी होनी चाहिए कि this are the five places जिसे हम लोग महाविहार के रूप में पहचानते हैं। ये पाँचों की पाँचों महाविहार की significance क्या है, तो इसके ऊपर कभी अलग से डिस्कशंस करेंगे। But you should know the five main excellence learning places of Buddhism which were located in Bihar and Bengal of the time. और ये पाँचों की पाँचों महाविहार एक सिनर्जी के अंदर चलती है। सिनर्जी का मतलब यह है कि सर्किट में चलती थी, इनकी इंस्टीट्यूशनलाइजेशन हो चुकी थी पालों के द्वारा। कहीं पे हीनयान, कहीं पे महायान, कहीं पे आप समझने की कोशिश करिए तो वज्रयान, इन सब की टीचिंग्स को इकट्ठा करके उनमें से लिटरेरी ट्रेडिशंस को बढ़ावा देने की कोशिश की गई है। तो we should be aware about this five places, the five centers of learning with respect to Buddhism. इसके सिवाय buddhism में वी विल आल्सो फाइंड कि there were other centers of learning as well. Other centre of learning का मतलब क्या है कि कुछ जगह ऐसी है, कुछ जगह ऐसी है जो नॉर्मली आपके ध्यान में नहीं आती है, पर एक टीचर के रूप में मेरे ध्यान में आई। जैसे एक है Vallabhi. Vallabhi is a centre of learning. In fact Gujarat में एक और साइट है, यहाँ लिखना भूल गया, वो लिखिएगा वडनगर, है ना, समझे। वडनगर को अभी ही यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट के अंदर भी नॉमिनेट करने की बात हो रही है। वडनगर और वल्लभी, वड, वडनगर के अंदर वी विल फाइंड कि नॉर्थ गुजरात में एक मोनेस्ट्री हुआ करती थी, इसके बारे में ह्यूएन सांग ने लिखा है। वही ह्यूएन सांग जो सेवन सेंचुरी में आया था। वल्लभी ऐसे तो जैन सेंटर ऑफ लर्निंग था, पर यहाँ पे भी we will come to know कि एजुकेशन दिया जाता था इन buddhism. इसके सिवाय आपको उड़ीसा के अंदर आपको सैकड़ों जगह मिलेगी which were prominent places of Buddhist learning sir. Okay, इसको ललितगिरी, रत्नागिरी, उदयगिरी, पुष्पागिरी विहार के रूप में पहचानते हैं। It was a monastery education centre, monastery stupa centre, जहाँ पे विहार भी था, जहाँ एजुकेशन भी था और सातों के सातों स्तूप भी बनाए गए थे लेटर पीरियड के अंदर। इसके सिवाय buddhism आपको दक्षिण भारत के अंदर भी मिलता है। इंटरेस्टिंगली दक्षिण भारत में आपको एक साइट देखने को मिलती है कांची।
ये कांची के अंदर you will be seeing that Buddhism was growing. Kanchi के साथ साथ दक्षिण भारत में अगर आपको याद रखना है तो आप याद रख सकते हो नागापट्टनम। ये नागापट्टनम के अंदर भी हमारे पास बुद्धिज्म के एविडेंसेस है। कांची में क्यों? क्योंकि ह्यूएन सांग खुद जब कांची विजिट करने गया था तो ह्यूएन सांग ने लिखा है कि the Kanchi city was divided into four areas and under this four area one area was controlled by the uh, we can say a class of people related to Buddhism, uh, one area under the Jainism, one area was related to the Vaishnavism and one area was related to Shaivism. In fact Kanchi के बहुत सारे स्कॉलर्स पढ़ाई करने के बाद नालंदा में जाके बसते थे, ऐसे भी हमारे पास एविडेंसेस है। Kanchi no doubt Hindu monuments के लिए और सेंटर ऑफ लर्निंग के लिए जाना गया है, पर यह भी इंपॉर्टेंट था। इसके सिवाय आपको देखने को मिलती है नागपट्टनम। नागापट्टिनम या Nagapattinam is a port in Tamil Nadu and यहाँ पे भी एक मोनेस्ट्री हुआ करती थी। इंटरेस्टिंग कहानी ये है कि ये मोनेस्ट्री को वी विल फाइंड कि दक्षिण पश्चिमी एशिया यानी कि साउथ ईस्ट एशिया की जो शैलेंद्र डायनेस्टी के राजा थे, इनके द्वारा अर्जी दे के, दरखास्त दे के चोलास के द्वारा अप्रूवल के बाद बनवाई गई थी। एक्चुअली टेंथ सेंचुरी के अंदर इंपीरियल चोलास रूल कर रहे थे टेंथ और इलेवेंथ सेंचुरी में। तो राजा राजा करके एक राजा हुआ करते थे। राजा राजेश्वर की नेवी बड़ी प्रोमिनेंट थी और शैलेंद्र डायनेस्टी के जो साउथ ईस्ट एशिया यानी कि आज की सुमात्रा, जावा, इंडोनेशिया, बाली के जो आइलैंड्स है, वहां के जितने भी लोग थे वो आते जाते रहते थे भारत के अंदर। इस दौर में काफी सारे बौद्ध लोग थे, ये लामा लोग थे, मोंक लोग थे, वो आते थे, तो उनके लिए एक मोनेस्ट्री बनाने की दरखास्त आई। ये दरखास्त लेटर ऑन चोलास ने एग्री किया नागापट्टनम नाम के शहर के अंदर। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट सेंटर ऑफ बुद्धिज्म हुआ करता था। तो आप ओवरऑल देखोगे बुद्धिज्म के अंदर एंशिएंट इंडिया की साइट्स के हिसाब से तो there are various locations and various sites with respect to Buddhism. This include the sites related to stupa, this includes the site related to the places of learning, this related to other places as well. हमें इसके बारे में थोड़ी बहुत क्लैरिटी होनी चाहिए। बुद्धिज्म के पॉइंट ऑफ व्यू से मैप थोड़ा आगे पीछे हुआ है, बट इसको मैं थोड़ा अच्छा करके एक बार मैपिंग के अंदर फिर से आपको बताऊंगा। जैसे विदिशा है, विदिशा इज दी सांची वाला रीजन ओनली, मथुरा मैंने आपको बताया, तक्षशिला हमने डिस्कस किया है ना, वैशाली है, ये सब की सब जगह हमारे लिए प्रोमिनेंट है जहां बुद्धिज्म डेवलप हुआ था। तो बुद्धिज्म के अंदर ज्यादातर हमने साइट्स डिस्कस की है। अगर इसमें एक साइट जो बाकी है वो है एक तो मौर्यन पीरियड की साइट्स, क्योंकि मौर्यन पीरियड में बुद्धिज्म अलग तरह से बहुत निकल के आया, तो काउंसिल्स हो गई, स्तूप की साइट्स हो गई, बुद्धिस्ट स्कल्पचर की साइट हो गई, स्कल्पचर जहां जहां बुद्ध ने स्कल्पचर बनाए थे या बुद्ध की मूर्तियां मिली है सर, ठीक है ना, समझे, स्पेसिफिक स्कल्पचर साइट्स, ओके। ये स्कल्पचर केव में भी मिले थे, केव साइट्स हमने डिस्कस कर दिया और ज्यादातर हमने डिस्कस किया है। इसमें एक बहुत इंटरेस्टिंग कहानी आपको मिलती है, वो है मोनेस्ट्रीज ऑफ बुद्धिज्म। मोनेस्ट्रीज का मतलब क्या है कि कौन सी कौन सी जगह पे बुद्धिस्ट मोनेस्ट्रीज आई हुई है। ये UPSC ने पीटी में सवाल पूछा था। मजे की बात यह है कि they are not ancient monasteries, mainly they are located in the early modern period, मतलब सत्रहवीं अठारहवीं शताब्दी के बाद की ज्यादातर मोनेस्ट्रीज बनी हुई है। लाहौल या आप देखोगे स्पीति वैली है, आप देखोगे तवांग है, आप देखोगे देहरादून है, दक्षिण भारत के अंदर बंगलुरु के पास, मतलब आज के साउथ इंडिया के अंदर आपको एक आध जगह के ऊपर मोनेस्ट्री मिलती है। तो उसका एक अलग से नक्शा टाइप है, उसके ऊपर लास्ट में सेशन करवा देंगे। तो ज्यादातर हमने आज के क्लास के अंदर बुद्धिज्म के अंदर जो बात की है और जो डिस्कशन किया है, उसमें हमने Buddhist architecture sites post Buddha देखा है कि कौन से राजा ने उसको कंट्रीब्यूट किया और जगह का इंपॉर्टेंस क्या था। इसमें मौर्यस को छोड़ा है क्योंकि मौर्यस अलायदा वो एक दो घंटे का अलग से टॉपिक है। एक और इंटरेस्टिंग सेशन के साथ आपके साथ वापस जुड़ूंगा, तब मैं जैनिज्म की आर्किटेक्चर की साइट्स के बारे में बताऊंगा, पालीताना के बारे में बताऊंगा, आपको बताने की कोशिश करूंगा शत्रुंजय के बारे में, हम डिस्कस करेंगे जैनिज्म के रिलेटेड देलवाड़ा के बारे में या जैनिज्म के पॉइंट ऑफ व्यू से बाकी सारे प्लेसेस के अंदर से। तो आज यहाँ पे ही सेशन को कंक्लूड करते हैं। Please do like share and subscribe. इसका पार्ट वन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक अवेलेबल की गई है, उसको जरूर से देखेगा, आपको और अंडरस्टैंडिंग बनेगी, क्योंकि उसमें मैंने बुद्धा के साथ सीधी सीधी जगहें जोड़ी गई हैं। दूसरा, यहाँ स्तूप बनाए गए थे और स्तूप के रिलेटेड जो प्लेसेस और ओवरऑल जो प्लेसेस जो बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर में उसकी डिस्कशन की है। हर एक साइट के ऊपर आधा आधा एक एक घंटे का वीडियो बन सकता है, अजंता के ऊपर, इलोरा के ऊपर, जैसे जैसे समय मिलता जाएगा और उसकी रिलेवेंस होगी वैसे वैसे ही चर्चा करेंगे। आज यहाँ पे ही खत्म करेंगे। Please do like share and subscribe to this platform. I will see you in the next session. Let's crack it. जय हिंद।